तोर भगवान का नाता अलग ही होता है जिसकी कई कहानिया देखने और सुनने को अक्सर मिल जाती है और अब इसी तरह की एक कहानी निकल कर आई है विश्व प्रसिद बाबा महाकाल के नगरी उज्जैन से जहां महाकाल के चरणों में अपनी पूरी जिन्दगी बिताने वाली बेबी बाई उर्फ सरोच लक्ष्मी ने जिन्दगी के अंतिन पड़ाव पर अपनी पूरी संपत्ती बाबा महाकाल के नाम कर दी है उनकी इच्छा का सम्मान करते हुए फिलहाल उनके नाम से बैंक में जमा एक लाख साथ हजार के फिक्स डिपॉजिट और करीब दो लाख रुपे कैश की तफ्तीश की जा रहेगी जांच के बाद उनके जंदा रहने तक ये संपत्य उनके नाम रहेगी और बननो प्रांथ ये भगवान महाकाल के नाम हो जाएगी मंदीर में हमारिया पर एक बेबी और पर सरोजबाई करके महिला है जो युवा अवस्ता से मंदीर में कावरिक कर रही है और प्रतिदिन सेवा दे रही है चुकि ब्रद्ध हो गई है वो और उसके दौरा इच्छा जाहिर की गई मुझसे मिलकर के मेरे पास जो भी संपत्त करती है वो बाबा मा काले को दांद की जाए तो उनके द्वारा जो उनके पास एपडी थी एक लाग साथ हजार की वो मंदीर को दे दी गई है और मेंग खाते में जितने भी उनके राशी है वो भी मंदीर